नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम एक ऐसी कहानी देखने वाले हैं दोस्तों, जो हमें यह सिखा सकती है कि अगर किसी ने किसी अपने को खोया है तो ऐसे जो लोग होते हैं इस दुनिया से जाने के बाद भी अपनों के लिए बहुत कुछ ऐसी चीज़ें करने की कोशिश करते हैं, जिससे वो अपने जो उनके होते हैं, जो पृथ्वी पर बहुत ही ज़्यादा दुखी है क्योंकि उन्होंने उसको खोया है, इसलिए वो कहीं ना कहीं उनको मदद करने की कोशिश करते हैं। आज की जो कहानी है दोस्तों, एक इंसान की है, उसने अपने पत्नी को खोया था और इसकी जो पत्नी थी दोस्तों, उसने अपने घर के मतलब बाहर आँगन में एक छोटा सा गार्डन अपना तैयार किया था और अलग अलग वहाँ पर फूलों के मतलब पेड़ लग, पेड़ लगाए थे, फूलों के छोटे छोटे मतलब प्लांट्स लगाए थे और वो उसमें बहुत ही खुश रहती थी, उनको पानी डालती थी। वो जो फूल है उसके बच्चों के जैसे कहीं ना कहीं थे, उसमें गुलाब के बहुत ज़्यादातर मतलब फूल थे और उसमें से उसको वाइट गुलाब बहुत ही ज़्यादा मतलब पसंद थे, जो सफ़ेद गुलाब होते हैं वो। तो उनको, उनके साथ वो बहुत ही खुश रह रही थी और उसको मतलब मैंने देखा है कि कुछ लोग ऐसे पेड़ों पर वगैरह बहुत प्यार करते हैं। तो इस तरीके से वो अपने पति के साथ बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रही थी, लेकिन अचानक दोस्तों उसको कुछ बीमारी हो गई इस औरत को और कुछ ही महीनों में दोस्तों वो इस दुनिया से ही चली गई। और वो चली जाने के बाद उसका जो हस्बैंड था वो एकदम पूरी तरीके से टूट गया। तकरीबन एक दो महीने दोस्तों वो मतलब ऐसे ही घर में ही मतलब पड़ा रहता था, कुछ भी काम नहीं, कुछ मतलब ऐसे मतलब किसी से बात भी नहीं, एकदम टूट ही गया था वो एकदम अपने जीवन में, अपने काम पर भी वो नहीं जाता था। तो इन सारी चीज़ों से उसकी जो पत्नी की आत्मा थी उसको बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा था कि ये ऐसे क्यों नहीं मतलब दुख से उभर पा रहा है, ये अपने मतलब जीवन में जो सत्य है उसको क्यों नहीं स्वीकार कर पा रहा है। तो इसलिए दोस्तों उसके मन में यह आ रहा था कि ये किसी और चीज़ में मतलब ध्यान भटकाने की कोशिश करे, थोड़ा सा ध्यान लगाए तो वो इस दुख से थोड़ा सा बाहर हो जाएगा। और उसका जो फूल का बगान था दोस्तों तब तक एकदम मतलब एकदम सा सारे फूल मर गए थे, सारे प्लांट्स, क्योंकि किसी ने उसको पानी नहीं डाला उसके जाने के बाद। और इसको भी मतलब वो फूल देखकर बार बार पत्नी की याद आती थी, इसलिए उसने भी मतलब वहाँ पर ध्यान देना छोड़ दिया। धीरे धीरे जैसे वो इंसान दोस्तों मतलब एकदम दुख में था, वैसे उसकी जो पत्नी थी उसके मन में मतलब उसने अपने पति के मन में कुछ इस तरीके से विचार डाले कि तुम फिर से मतलब फूलों के पेड़ लगाओ और वो जो फूल है वो तुम्हें कहीं ना कहीं एक एहसास करा देंगे कि तुम्हारी जो पत्नी है हमेशा तुम्हारे साथ है। तो इसके मन में वो बात आ गई और वो ऐसे गाड़ी लेकर मतलब चला गया प्लांट लाने के लिए। लेकिन फिर भी दोस्तों, फिर भी उसके मन में वो फिर से दुख हावी हो गया और फिर से उसके वैसे वही सोच बन गई कि मेरी पत्नी तो नहीं है, मैं अभी प्लांट लगा कर क्या करूँगा, मुझे तो वो गुलाब को देखकर फिर से बुरा लगेगा। लेकिन फिर भी उसके मन, पत्नी ने दोस्तों फिर से मन में डाला कि कहीं ना कहीं अगर गुलाब का फूल वो देखेगा तो उसको लगेगा कि नहीं मेरी पत्नी मेरे साथ है। इसलिए किसी तरीके से एक नर्सरी के शॉप तक वो चला गया और उस महिला ने बहुत अच्छे से वो सारी बातें कही है कि वहाँ पर जाने के बाद इसको मतलब उसको उसके पत्नी को सफ़ेद गुलाब पसंद था, तो नर्सरी वाला जो इंसान था उसको ये बोलने लगा कि मुझे सफ़ेद गुलाब चाहिए। तो उसने कहा कि नहीं अभी फ़िलहाल प्लांट्स थोड़े कम आ रहे हैं, इसलिए मेरे पास बस लाल ही गुलाब है। तो वो उसके साथ थोड़ा सा ये करने लगा नन बन कि नहीं मुझे सफ़ेद गुलाब तुम कल तक परसों तक ला कर देना, मुझे बहुत ज़रूरत है। लेकिन वो नर्सरी वाला बोल रहा है कि नहीं अभी फ़िलहाल तो नहीं होगा, थोड़े दिन के बाद मैं ट्राई करता हूँ, लेकिन फ़िलहाल तो नहीं होगा, अभी आप लाल वाला लेकर जाइए, बाद में जब सफ़ेद गुलाब होगा तब मैं आपको कहता हूँ।
ऐसा करके बाद में इसने उसके मन में डाला पति के कि चलो लाल तो लाल गुलाब तुम लगाना, लेकिन तुम कुछ मतलब पेड़ों पे थोड़ा सा समय खर्च करना जैसे मैं करती थी, तो तुम्हें मतलब दुख से तुम उभर पाओगे। उसके बाद दोस्तों उसने वो लाल गुलाब लिए और बाद में उसके वो थोड़ा सा अच्छे से मतलब निगाह रखने लगा, उसका देखभाल करने लगा, उसको पानी खाद डालने लगा। तो इस तरीके से दोस्तों वो कहीं ना कहीं मतलब इस दुख से थोड़ा सा उभर पाया। बाद में कुछ दिनों के बाद वो अपने काम पे जाने लगा, उसकी ज़िंदगी धीरे धीरे मतलब अपने आप को सवर कर दोस्तों अपने जीवन में वो अभी आगे बढ़ रहा है। ये जो बातें हैं दोस्तों मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ एकदम डिटेल में, क्योंकि हमारे भी जीवन में, आपके भी जीवन में अगर आपने किसी अपने को खोया है तो आपके भी मन में अगर ऐसे कुछ विचार आ रहे हैं कि आप ऐसे करो जिससे आपका दुख हल्का होगा, हाँ इसमें मतलब कोई दूसरा हमें कुछ एकदम फोर्स कर रहा है अपने स्वार्थ के लिए तो ऐसी बात नहीं, लेकिन हम अपने आप हमारे मन में आ रहा है कि मैं ध्यान करूँ, मैं कोई अच्छा कॉमेडी शो देखूँ, या फिर मुझे कोई किसी लोगों को मतलब स्पोर्ट्स में भी इंटरेस्ट होता है, कुछ लोग मतलब उनके दोस्त वगैरह के साथ खेलने जा सकते हैं। तो ऐसी जो चीज़ें हैं दोस्तों थोड़ा सा आपके दुख से आप आराम से आपको मतलब बाहर निकालने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए दोस्तों उस तरीके से पॉजिटिव बनना होगा। और एक दिन आपको यही हंड्रेड परसेंट पता चलने वाला है कि ये जो सारी चीज़ें हैं अगर हमारे मतलब हमने उनको खोया है और उनके जाने के बाद हमारे मन में अगर ऐसे विचार आ रहे हैं जिससे हम थोड़ा सा उस दुख से उभर पाए, तो ऐसी जो चीज़ें हैं दोस्तों बहुत बार आपको यही पता चलेगा कि हमारे अपनों ने ही हमारे मन में डाली है। तो इंसान मतलब जाने के बाद भी अपनों के लिए बहुत बार ऐसे कुछ करता है, उनकी बातों को हमें उसी तरीके से पॉजिटिवली लेने की कोशिश करनी होगी दोस्तों। आप ज़रा भी मत चिंता करना, एक दिन हम अपनों से मिलेंगे और उनके साथ हम बहुत सारे जन्म भी ले सकेंगे। आपके जो अपने हैं वो हमेशा आपके साथ है दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगली वीडियो में मिलते हैं। आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपको पास्ट लाइफ रिग्रेशन या फिर हमारे अपनों के लिए ऑटोमेटिक राइटिंग करनी है तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। हम आपको किसी अच्छे थेरेपिस्ट के बारे में ज़रूर बताएंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।